दूसरे के गिरवान में झांकने से पहले अपने गिरवान में जरूर झांक लेना चाहिए। इस शब्द का इस्तेमाल हम इसलिए कर रहे हैं कि विपक्ष के लोग लगातार विपक्ष पे सवाल खड़े कर रहे थे और नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव पे लगातार जेडीयू हो चाहे बीजेपी के लोग, तमाम विधायक और नेता उन्हें खोज रहे थे, क्योंकि जब भी विपदा की घड़ी आती है तो नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव गायब हो जाते हैं, जिसके बीच बचाव में तेजस्वी यादव की माता और पूर्व मुख्यमंत्री Rabri Devi सोशल मीडिया पर आकर उन्होंने ट्वीट कर ये जानकारियां दी। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव को लापता बताया जा रहा था। उन्हीं के विधानसभा क्षेत्र में राघोपुर क्षेत्र उनका विधानसभा क्षेत्र है, जहां से वो विधायक हैं और उन्हें लगातार देखा जा रहा था और पोस्टर के माध्यम से उन्हें लापता बताया जा रहा था और उन्हें खोजने पर इक्यावन सौ रुपए का इनाम भी रखा गया था, जिसको लेकर कल नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने अपने Facebook पेज पर आकर ये तमाम जानकारियां दी थी और सरकार की कमियों को उजागर किया था। लेकिन नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव की माता चुप कहां रहने वाली थी, वो भी जवाब दे दी है। आज ही उन्होंने ट्वीट कर ये सरकार के लोगों से ही पूछा है और वो भी जेडीयू और बीजेपी के लोगों से। उन्होंने क्या ट्वीट किया है वो जरा हम आपको पढ़ के बताते हैं। Rabri Devi ने लिखा है, जेडीयू में, बिहार में जेडीयू के मुख्यमंत्री के अलावा बीजेपी के दो दो उप मुख्यमंत्री हैं। बिहार में बीजेपी के पांच केंद्रीय मंत्री हैं। प्रदेश में और NDA में इकतीस मंत्री हैं और हर जिले के अलग-अलग प्रभारी चालीस है। में से उनचालीस NDA के लोकसभा सांसद और नौ राज्यसभा के सांसद हैं, नौ सांसद हैं और भाजपा और जदयू के एक सौ छब्बीस विधायक हैं। ये सब कहां छुपे हुए हैं? यानी Rabri Devi ने नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव के बीच बचाव में आकर ये तमाम जानकारियां Twitter माध्यम से दी है और उन्होंने बीजेपी और जेडीयू के लोगों से सवाल पूछा है, ये तमाम आपके विधायक, नेता, सांसद, आपके जिला अधिकारी तमाम लोग हैं, उसके बावजूद भी इस वैश्विक महामारी में कहीं भी आपके नेता नहीं दिख रहे हैं, अपने घरों में कैद हैं। उनके लिए कोरोना है, क्या तेजस्वी यादव के लिए कोरोना नहीं है? ये तमाम जानकारियां Rabri Devi ने दी है और वे ये पूर्व मुख्यमंत्री हैं और लालू प्रसाद यादव की पत्नी हैं। उन्होंने तेजस्वी यादव के बीच बचाव में ट्वीट कर ये जानकारियां दी। वहीं नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने कल Facebook पेज पर आकर ये तमाम जानकारियां दी हैं कि हमारे विधायक और हमारे नेता लगातार अपने क्षेत्रों में काम कर रहे हैं। दो सौ ऑक्सीजन मंगाया जा रहा है सऊदी अरब से। वहीं नेता प्रतिपक्ष ने ये जानकारियां दी। वहीं उन्होंने कहा कि लालू रसोईया चलाई जा रही है, देखा ये जाएगा कि क्या लगता है कि अब Rabri Devi के ट्वीट के बाद पक्ष के लोग क्या जवाब देते हैं, क्योंकि उन्होंने जो जवाब पूछा है सरकार के लोगों से, उससे साफ यही पता चलता है कि मुख्यमंत्री से लोगों का उम्मीद खत्म हो चुका है। बिहार में अब नेता प्रतिपक्ष की ओर लोग देख रहे हैं। अब देखने वाली बात यह होगी कि क्या Rabri Devi के जवाब में पक्ष के लोग क्या जवाब देते हैं। तब तक के लिए आप बने रहे The HD News के साथ और देखते रहे The HD News।